तो गुड मॉर्निंग सब को कल का व्लोग जो मैंने अंड नी करा था और मॉर्निंग वो चुकी है और हमने बपा जी की जोर पूजा भी कर लिया और आज हमने इनको भोग लगा है लड़ों से देखिए आप कितने प्यारे लग रहे और मैं बिल्कुल इनकी साइस किया माला बनवाकर के लाइं देखिए बहुत ही प्यारे लग रहे बहुत संदर लग रहे आज तो अब मैं इनको ब्रेकफास्ट दे देती हूं जल्दी से यहीं पर ही बैटके हम ब्रेकफास्ट करेंगे चलिए ब्रेकफास्ट करने के बाद आप लोगों से इस चाहिम पर मैं बना क्योंकि ऐसा ही कुछ होगा अगर कुछ गड़ बड़ हुए तो इसलिए चाहिए बना रहे हूं सच में जा रहे हो क्या मुह से बोलो ना हाँ वही तो गाइस फाइनली मैं आगे हूं चंदीगाड घर से और यह चंदीगार का नजारा दिखाता हूं कुछ कैसा है यहां का म प्रिमेंडर और बहुत प्यारी बिल्डिंग है यह सुसाइटी दौर का नोड़ा बाकी शाम को मार्किट जाएंगा भीया के साथ मार्किट जाते हैं मार्किट का नजारा दिखाता हूं मार्किट बड़ी तो मैंने शाम की पूजा भी कर ली है अब जो है कुछ करने को इतना खास है नहीं तो खानवाना बनाते हैं उसके वाद मिलते हैं आपसे खाना बनाते हूं तो अभी हम बजार में एंटर हो चुके हैं तो अकेली आई है अकेली आई है तू हाती अकेली बग रही है तो किचन में आ चुकी हूं मैं खाना बनाने के लिए हमने डिसाइड करा है बिना लसन प्याज का खाना बनाएंगे 10 दिन तक और हम बपा के पास ही सोएंगे गनेश जी के पास ही जहां पर उनकी स्थापना करी यह हम लग भी भही पर ही सोएंगे त्याग दिए हमने वो एसी वाले कमरे हम नॉर्मल सिंपल धर्दी पर अपना बिस्तर करके सोएंगे उनके पास में तो चलिए बनाते हैं अपना खाना उसके बाद मिलते हैं आप लोग उसे खाना खाते हुए तो गाईज इस व्लॉप को करती हूँ मैं यही परी एंड आई होप आप लोगों व्लॉप पसंद आया होगा चानल पे नहीं सब्सक्राइब करें पुराने हैं लाइक करें, शेयर करें, कमेंड करें, ज्यादा ज्यादा फॉलो करें और इस टाइम पर मैं लेटें उपने गनेशी के पास में तो चलिए मिलते हैं कल दुबारा से एक नए व्लोग में तब तक के लिए बाई